हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं फॉर इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स, बीएससी स्टूडेंट। अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर मैथमेटिक्स पूछा जाता है तो मेरा चैनल आपके लिए बहुत ही helpful है। यहाँ जो आई टैब है यहाँ पे जाके मेरे प्रीवियस रियल एनालिसिस की videos, linear algebra, group theory, numerical analysis, partial differential equation, differential, बहुत सारे टॉपिक्स पे मैंने वीडियोस अपलोड कर रखे थे, ये सब यहाँ पे जाके आप देख सकते हैं। स्टूडेंट, मैं आज एक नया टॉपिक स्टार्ट करने वाला हूँ। This topic is metric space. और Metric Space भी काफी सारे बच्चे बोल रहे थे कि सर इस टॉपिक पे हमें कंटेंट चाहिए, तो मैं आपको आज बताने वाला हूँ कि Metric Space होता क्या है। सो स्टूडेंट, Metric Space जो होता है वो बिल्कुल ग्रुप uh, का कंसेप्ट टाइप का होता है कि किसी भी सेट के ऊपर अगर हम बाइनरी ऑपरेशन डिफाइन करते हैं और वो कुछ पर्टिकुलर कंडीशन को सेटिस्फाई करता है उस सेट के लिए, तो वो ग्रुप होता है। उसी टाइप से Metric Space भी यहाँ पे होता है कि अगर हमारे पास एक्स और डी ये कोई Metric Space होगा, अगर ये जो डी ऑपरेशन है इस सेट पर पर्टिकुलर कुछ कंडीशन को सेटिस्फाई कर जाए तो ये हमारे पास क्या हो जाता है, Metric Space हो जाता है। यहाँ पे जो डी होता है ये मैट्रिक होता है और ये जो पूरा सेट होता है एक्स कोमा डी ये हमारे पास क्या होता है, Metric Space होता है। जैसे यहाँ पे एस स्टार बाइनरी ऑपरेशन होता है और जी स्टार यहाँ पे क्या हो जाता है, ग्रुप हो जाता है अगर वो पर्टिकुलर कंडीशन को सेटिस्फाई कर दे, राइट। तो इसी टाइप से Metric Space होता है। नॉर्मली यहाँ पे जो डी होता है ये हमारे पास एक डिस्टेंस फंक्शन टाइप का होता है, पर जरूरी नहीं हर जगह डिस्टेंस फंक्शन हो, डिपेंड करेगा कि आपको क्या डी यहाँ पे डिफाइन कर रखा है क्वेश्चन के अंदर, है ना, तो वो आपको देखना है। पर अल्टीमेटली डी यहाँ पे जो होता है वो मैट्रिक होगा या डिस्टेंस फंक्शन होगा, ये कुछ पर्टिकुलर कंडीशन ये डी क्या कर दे, सेटिस्फाई कर दे। तो let X be the non empty set and a mapping D X cross X to R is said to be a metric from X cross X to R if it satisfy the following condition, है ना। तो स्टूडेंट यहाँ पे क्या होगा, यहाँ जो D हमारे पास दे रखा होता है ये दो पॉइंट होते हैं x, y, और ये जो x, y होते हैं ये x से आते हैं, राइट, है ना। इसकी जो वैल्यू है स्टूडेंट यहाँ पे सभी x और y के लिए इसकी वैल्यू क्या होनी चाहिए, जीरो और जीरो से बड़ी होनी चाहिए। अगर इसकी वैल्यू जीरो है तो x is equal to क्या होना चाहिए, y होना चाहिए, राइट। एंड अगर हम x और y को इंटरचेंज कर दें तो कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए, that is symmetry condition होती है। एंड अगर x और y के बीच में कोई तीसरा वेरिएबल z में इंट्रोड्यूस कर दूं तो x z plus z y अगर इसकी वैल्यू सम करें तो इससे क्या होनी चाहिए, ज्यादा आना चाहिए for all x y, x y z belongs to x, this is called triangle inequality. तो स्टूडेंट अगर कोई भी d इस सेट x के लिए हमारे पास ये सभी कंडीशन को सेटिस्फाई करता है तो ये हमारे पास क्या होता है, मैट्रिक होता है, राइट। तो स्टूडेंट इसको डिस्टेंस से बहुत इजीली समझ सकते हैं कि दो पॉइंट की डिस्टेंस हमेशा पॉजिटिव होती है। अगर हम बात करें दोनों पॉइंट सेम ही हो तो डिस्टेंस क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, राइट। अगर हम डिस्टेंस को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट से लें या दूसरे पॉइंट से उस पॉइंट तक लें, अल्टीमेटली सेम ही होती है। अगर कोई तीसरा पॉइंट बीच में ले ले, मान लीजिए मैं आपके सामने बोलता हूं कि ये दो, ये कोई पॉइंट है हमारे पास, राइट। मान लीजिए ये हमारे पास कोई x और y है, राइट, एक्स वाई, और ये बीच में z आ गया, तो x की z से डिस्टेंस है ना, ठीक है, प्लस z से y की डिस्टेंस, इसका जो सम ले है ना, तो वो x और y की डिस्टेंस से क्या होना चाहिए, बड़ा या बराबर होना चाहिए, राइट। तो ये कंडीशंस होती है, अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई होती है तो वो हमारे पास क्या होता है, Metric Space होता है। पर ये ध्यान देने की जरूरत है कि जो डी होता है वो हमारे पास मैट्रिक होता है और ये हमेशा किसी न किसी सेट पे क्या करेगा, ये कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा, राइट। तो आगे बढ़ते हैं। अब मैं आपके सामने एक एग्जांपल लूंगा, let x is equal to R, मतलब ये x हमारे पास जो सेट है वो रियल नंबर दे रखा है और यहाँ पे ये जो मैट्रिक है, ये जो ऑपरेशन है डिफाइन कर रखा है mod x minus y. Then आपसे पूछा जा रहा है कि show that this x D is a metric space. तो स्टूडेंट मैं आपको बताना चाहूंगा चारों कंडीशन को हम चेक करेंगे। फर्स्ट कंडीशन हमारे पास यहाँ क्या बोलती है कि ये जो ये जो वैल्यू है हमेशा क्या होनी चाहिए, जीरो और जीरो से बड़ी होनी चाहिए, राइट। तो फर्स्ट कंडीशन क्या आती है हमारे पास, d x y is greater than equal to zero, right. Student first condition हमारे पास क्या होती है कि d x y is greater than equal to zero. तो हम जानते हैं कि कोई भी अगर हमारे पास मोड फंक्शन है, मान लीजिए ये mod x minus y, right, तो हम जानते हैं इसकी वैल्यू हमेशा पॉजिटिव होती है, मतलब जीरो और जीरो से क्या होती है, बड़ी होती है, अंडरस्टूड है, राइट। तो फर्स्ट कंडीशन तो ये ऑटोमेटिकली क्या कर देगा, सेटिस्फाई कर देगा। सेकंड कंडीशन क्या होती है स्टूडेंट, सेकंड कंडीशन हमारे पास ये होती है कि डी एक्स वाई क्या होना चाहिए, इक्वल टू जीरो होगा अगर if and only if x is equal to क्या हो जाए हमारे पास, y हो जाए, राइट। तो आप जानते हो अगर मैं इस फंक्शन को जीरो पुट कर दूं, अगर मॉड x माइनस वाई को जीरो पुट कर दूं तो ये जीरो कब होगा, जब x is equal to क्या हो जाए, y हो जाए, राइट। तो ये कंडीशन भी हमारे पास सेकंड वाली भी क्या हो जाएगी, सेटिस्फाई हो जाएगी। अब थर्ड कंडीशन हमारे पास क्या होती है, अगर मैं थर्ड कंडीशन की बात करूं तो इसमें थर्ड कंडीशन हमारे पास क्या होती है, थर्ड कंडीशन होती है सिमेट्री वाली, राइट, कि d x y is equal to हमारे पास क्या हो जाए, डी वाई एक्स हो जाए, राइट, ऐसा होना चाहिए, right, for all x y belongs to z, मतलब एक्स, राइट। तो हम जानते हैं स्टूडेंट यहाँ पे कि अगर हम बात करें मॉड एक्स माइनस वाई, अगर मैं इसको इंटरचेंज भी कर दूं, चूंकि मॉड है तो माइनस बाहर आएगा तो अल्टीमेटली प्लस ही हो जाएगा, तो ये दोनों क्या होती है, बराबर ही होती है। तो सुनिए सिमेट्री वाली कंडीशन भी यहाँ पे क्या हो जाएगी, सेटिस्फाई हो जाएगी, राइट। तो तीनों तीनों कंडीशन सेटिस्फाई हो जाएगी। इसके बाद हमारे पास जो नेक्स्ट कंडीशन होती है वो होती है यहाँ पे ट्रायंगल प्रॉपर्टी, और ट्रायंगल प्रॉपर्टी क्या होती है, डी एक्स वाई, अगर हम बात बीच में कोई एक नंबर इंट्रोड्यूस करें, मतलब हम बात करें यहाँ पे ये एक्स और वाई है, राइट, एंड बीच में हमने यहाँ पे z ले लिया, क्लियर है। तो इसमें यहाँ पे क्या होगा, ये इससे क्या होना चाहिए, बड़ा बड़ा होना चाहिए, बड़ा या बराबर होना चाहिए, राइट। तो x z plus d z y हो जाएगा, राइट। ये हमें क्या करना है, आ, देखना है, अगर ये भी कंडीशन सेटिस्फाई हो जाएगा तो इसका मतलब ये हमारे पास क्या हो जाएगा, Metric Space हो जाएगा ऑन रियल नंबर, राइट। तो बात करेंगे यहाँ पे, हम चौथी प्रॉपर्टी हम चेक कर लेते हैं यहाँ पे। सो ये जो फोर्थ पॉइंट है इसको देखते हैं हम लोग यहाँ पे। तो mod x plus y is equal to we know that mod x plus mod y होता है। अगर बात करें हमारे पास, हम जानते हैं यहाँ पे कि हमारे पास जो डी एक्स वाई दे रखा है वो क्या दे रखा है सुन, ये दे रखा है मॉड एक्स माइनस वाई। हमने क्या करा, जेड को जेड जोड़ा और जेड मतलब जेड को माइनस किया और जेड को प्लस कर दिया यहाँ पे, राइट, है ना। तो अब देखो इन दोनों को ये इस टाइप का हो रहा है, ये मतलब ये एक्स टाइप का हो रहा है और ये हमारे पास वाई टाइप का हो रहा है। तो हम जानते हैं ये कंडीशन लग जाएगी less than equal to mod x minus z plus mod z minus y हो जाएगा। और हम जानते हैं सुन इसकी वैल्यू जो होगी वो क्या होगी, डी एक्स जेड हो जाएगी प्लस ये हो जाएगा डी जेड वाई। तो ये हमारी फोर्थ कंडीशन भी क्या हो जाती है, ट्रायंगल इनइक्वलिटी भी यहाँ पे क्या हो जाती है, सेटिस्फाई हो जाती है। इसका मतलब यहाँ पे चारों प्रॉपर्टी सेटिस्फाई हो रही है, मतलब ये हमारे पास क्या हो जाएगा, एक Metric Space हो जाएगा, राइट। इसी टाइप से अगर बात करें, अगर मैं इसको एक सिंपल एग्जांपल के थ्रू लूं, अगर मैं इसको, अगर मैं रियल लाइन पे भी अगर इसको दिखाना चाहूँ तो आराम से दिखा सकता हूं कि डिस्टेंस हमेशा पॉजिटिव होती है, जीरो और जीरो से बड़ी होती है। सेकंड पॉइंट, अगर दो पॉइंट के बीच में डिस्टेंस लें, राइट, तो चाहे मैं वन के वन से टू की डिस्टेंस लूँ तो भी वन ही आएगी, टू से वन की डिस्टेंस लूँ तो भी वन ही आएगी, right. So D one three is equal to हमारे पास यहाँ टू दे रखा है, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ यहाँ पे कि हम ये दिखाना चाहते हैं कि D one three is is less than equal to, मैं आपको लूँ यहाँ पे D one four plus D four three, right. आप ये ले, कोई भी नंबर ले सकते हैं, राइट, है ना। तो हम यहाँ पे जानते हैं कि इसकी जो डिस्टेंस है वन और थ्री की डिस्टेंस हमारे पास कितनी आती है, टू आती है, राइट। अगर इसकी डिस्टेंस की बात करें, मैं अगर मैं इसकी डिस्टेंस की बात करूं, मैं चेक कर रहा हूं कि बराबर बड़ी आएगी कि नहीं आएगी, तो वन और फोर की डिस्टेंस हमारे पास क्या आती है, थ्री आती है, एंड फोर और थ्री की डिस्टेंस हमारे पास वन आती है। तो ये कंडीशन क्या हो रही है, सेटिस्फाई हो रही है, राइट। तो ये फोर पॉइंट मतलब कुछ भी पॉइंट हो सकता है, ऐसा जरूरी नहीं कि इन दोनों के बीच में ही हो, मतलब वन और वन और वन और थ्री के बीच में ऐसा जरूरी नहीं है, कोई भी पॉइंट पॉइंट हो सकता है सीरियल नंबर पे, है ना। तो वो इस कंडीशन को क्या करना चाहिए, सेटिस्फाई करना चाहिए। देखो मिड वाला तो करेगा ही करेगा, राइट, बाहर वाला भी इसको सेटिस्फाई करता है, मैं ये दिखाना चाह रहा हूँ, राइट। तो यहाँ पे ट्रायंगल इनइक्वालिटी सेटिस्फाई होती है, इसका मतलब ये हमारे पास क्या हो जाएगा, Metric Space हो जाएगा। तो इस तरह से भी इसको हम समझ सकते हैं, राइट। बात करेंगे सेकंड एग्जांपल की। Let x be the set of all real valued bounded continuous function define on the close interval zero one. So define कर रखा है यहाँ पे d x cross x is equal to R by d f g is zero to one f x minus g x mod है d x for all f comma g belongs to x. Then आपसे पूछा जा रहा है कि ये जो एफ जी होगा ये इस एक्स पे क्या होगा, मैट्रिक होगा, मतलब ये एक्स जी क्या हो जाएगा, एक Metric Space हो जाएगा। तो इसमें सबसे पहली जो कंडीशन होती है वो ये होती है कि ये हमेशा क्या होना चाहिए, डी एफ जी क्या होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए, मतलब जीरो और जीरो से बड़ा होना चाहिए, राइट। तो हम जानते हैं कि चूंकि ये मॉड फंक्शन है और मॉड फंक्शन की वैल्यू हमेशा जीरो और जीरो से बड़ी होती है, तो ऑब्वियसली इसका इंटीग्रेशन की वैल्यू भी जीरो और जीरो से बड़ी होगी, तो ये तुम्हारा फर्स्ट तो ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा, सेटिस्फाई हो जाएगा, राइट। अब बात करते हैं सेकंड कंडीशन के बारे में। तो सेकंड कंडीशन हमारे पास क्या होती है कि अगर यह बाई ये अगर बाई चांस मैं बात करूं यहां पे कि डी एफ जी जीरो होगा, क्या होगा, जीरो होगा, if and only if f is equal to क्या हो जाए हमारे पास, जी हो जाए, राइट। तो अगर यहाँ पे बात करें कि f x is equal to g x ले लूं मैं, अगर बात करूं मैं f x is equal to g x ले लूं, राइट, तो हम जानते हैं अगर f x is equal to g x ले लोगे तो भैया f x minus g x की वैल्यू हमारे पास क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। और अगर ये जीरो उठा के आप यहां रखेंगे तो भैया इसका जो इंटीग्रेशन होगा डी एफ जी, राइट, है ना, ठीक है, अगर इसकी बात करें जीरो टू वन में तो ये जीरो डी एक्स हो जाएगा और हम जानते हैं इसका इंटीग्रेशन की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो होगी। तो अगर ये बराबर है तो इसकी वैल्यू जीरो होगी, अगर इसकी वैल्यू जीरो है तो ये बराबर होगी, बात बराबर, राइट। दोनों तरीके से इसको हम यहाँ पे प्रूव कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे थर्ड पॉइंट के बारे में, और थर्ड पॉइंट हमारे पास क्या होता है, सुन सिमेट्री का होता है, राइट। सिमेट्री क्या बोलती है, थर्ड थर्ड कंडीशन हमारे पास क्या बोलती है, ध्यान दीजिए। थर्ड कंडीशन हमारे पास क्या बोलती है कि d of d of f g is equal to क्या होना चाहिए, डी ऑफ जी एफ के बराबर होना चाहिए, राइट। तो यही आप यहां देखेंगे, अगर हम बात करें d of f g, clear है, हम जानते हैं इसको हम ऐसा लिख सकते हैं यहाँ पे, ये जीरो टू वन ये तो हमें दे रखा है क्वेश्चन में, f x minus g x into d x. अगर मैं इसको चेंज भी कर दूं, मान लीजिए माइनस कॉमन ले तो चूंकि मॉड है तो हम इसको लिख सकते हैं ऐसा, माइनस का यहाँ पे आएगा f x D x आ जाएगा और हम जानते हैं इसकी वैल्यू हम क्या लिख सकते हैं, डी जी ऑफ एफ लिख सकते हैं, राइट। तो सुनिए सिमेट्रिक वाली प्रॉपर्टी भी ये क्या करता है, सेटिस्फाई करता है, राइट। अब बात करते हैं सुन fourth property that is called triangle property. और ये प्रॉपर्टी क्या बोलती है, अगर हम जानते हैं यहाँ पे कि हमें ये प्रूव करना है यहाँ पे कि zero to one f x minus g x, अगर मैं कोई एच एक्स फंक्शन इसके अंदर इंट्रोड्यूस कर दूं तो हम जानते हैं कि यहाँ पे value zero to one f x minus h x into d x है ना, प्लस ये आएगा zero to one h x minus g x क्या डी एक्स होना चाहिए, राइट। ये प्रॉपर्टी सेटिस्फाई हो जाती है तो हमारा काम हो जाएगा, राइट। तो यही प्रॉपर्टी हम यहाँ पे देखेंगे। तो सुनिए हम क्या करेंगे, f x minus g x एक फंक-, लेंगे फंक्शन। नाउ एच एक्स को हमने ऐड माइनस किया और एच एक्स को प्लस किया, बिल्कुल कर सकते हैं। इसको अलग अलग करेंगे तो अभी हम जानते हैं, इससे प्रीवियस क्वेश्चन में मैंने आपको बताया था कि जब ये अलग अलग होगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, less than equal to sign लग जाएगा, क्लियर है। अब इस पे हमने क्या कर दिया, इंटीग्रेशन लगा दिया, दोनों तरफ इंटीग्रेशन लगा सकते हैं, zero to one integration, zero to one integration, zero to one integration लगा दिया, राइट। तो ये इंटीग्रेशन की अब हम जानते हैं कि ये डी एफ जी होता है, ये डी एच एफ एच होता है और ये डी एच जी होता है, राइट। तो ये कंडीशन हमारे पास ये क्या हो जाएगी, सेटिस्फाई हो जाएगी। इस तरह से इजीली हम इसको यहाँ पे प्रूव कर सकते हैं, क्लियर। अब इसमें नेक्स्ट एग्जांपल लेते हैं यहाँ पे, और ये एग्जांपल है एक्स रियल नंबर दे रखा है और हमारे पास जो मैट्रिक दे रखा है वो दे रखा है mod x square minus y square. Then आपसे पूछा जा रहा है कि show that this is not a metric space, right. तो आपको यहाँ पे देखने की जरूरत है कि क्या ऐसा रीजन हो रहा है जिसकी वजह से Metric Space नहीं हो रहा। तो फर्स्ट कंडीशन देखते हैं इसमें। फर्स्ट कंडीशन हमारे पास क्या होती है, फर्स्ट कंडीशन ये होती है कि डी एक्स वाई जो होता है वो जीरो और जीरो से बड़ा होना चाहिए। तो भैया जो हमारे पास mod x square minus y square obviously mod value है, तो ये जीरो और जीरो से बड़ी होगी, नेगेटिव होने की तो संभावना है नहीं, राइट। सेकंड प्रॉपर्टी हमारे पास क्या होती है कि डी एक्स वाई अगर जीरो हो रहा है, इफ एंड ओनली इफ क्या होता है यहाँ पे x is equal to y होना चाहिए। सो इस कंडीशन में यहाँ पे प्रॉब्लम हो जाएगी। अगर मैं x की वैल्यू वन लूं और y की वैल्यू माइनस वन लूं, राइट, तो हम जानते हैं यहाँ पे कि d one minus one की बात करें हम लोग, राइट, तो हम जानते हैं इसकी वैल्यू हमारे पास क्या हो जाएगी, इसकी वैल्यू आएगी वन स्क्वायर। हम जानते हैं डी एक्स वाई हमारे पास ये दे रखा है, right, we know that d x y is equal to क्या है हमारे पास ये mod x square minus y square. अगर मैं वन और माइनस वन उठाता हूँ यहाँ पे तो ये आएगा वन स्क्वायर और ये आएगा माइनस वन स्क्वायर, और भैया ये वन माइनस वन क्या हो रहा, जीरो हो रहा। अगर आप जानते हैं कि जो सेकंड प्रॉपर्टी होती है अगर डी एक्स वाई की वैल्यू जीरो है, इसका मतलब x is equal to y होना चाहिए, जबकि यहाँ पे x और y दोनों बराबर नहीं आ रहे, because x is equal to one and y is equal to one and this is not equal. That's why second property that's why second property does not satisfy, मतलब यहाँ पे हमारे पास सिमेट्री वाली कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होती है, इसलिए यहाँ पे ये Metric Space नहीं होगा। सो स्टूडेंट, मैंने आपके सामने आज Metric Space बताया, Definition बताई और उस पर बेस्ड मैंने कुछ दो, दो से तीन एग्जाम्पल दिखाए। अब मैं स्टूडेंट नेक्स्ट जो क्लास लेके आने वाला हूँ उसके अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि टाइप्स ऑफ Metric Space क्या होता है और उन पर बेस्ड कुछ एग्जाम्पल मैं आपके सामने लेके आऊँगा। तो बने रहिए मेरे साथ, लगभग दो से तीन लेक्चर मैं इस टॉपिक पे लेने वाला हूं और मुझे लगता है कि अगर आपकी और भी कुछ रिक्वायरमेंट होगी तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए, सो that कि मैं वो टॉपिक को भी आने वाली क्लासेस के अंदर कवर करूं। So thank you so much. और लास्ट में मेरी रियल एनालिसिस की वीडियोस आप देख सकते हैं एंड ये ग्रुप थ्योरी की वीडियोस यहाँ पे देख सकते हैं। और ये मेरा नया चैनल जिसमें मैं बहुत अच्छा IIT-JAM, CSIR NET और GATE पे काफी अच्छा कंटेंट अपलोड कर रहा हूँ, ये भी आप जाके देख सकते हैं। ये मेरा पुराना चैनल है जहां पर हायर मैथ्स की वीडियोस आप देख सकते हैं। Thank you so much for watching me. Like करिए, शेयर करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।